दोस्तों आज हम लोग theming से रिलेटेड एक और इम्पोर्टेंट डिस्कशन करने जा रहे हैं, जो कि टेम्पलेट्स है, है ना। Template Files, template Files क्या होती है? अगर आप ड्रुपल में कोई थीम डिजाइन कर रहे हैं तो टेम्पलेट्स फाइल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो Template Files क्या होती है ये देखने के लिए हम लोग चलते हैं हमारा जो एग्जिस्टिंग ड्रुपल का सेटअप है उसके अंदर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एग्जिस्टिंग ड्रुपल सेटअप में आ गया हूँ और यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके का लेआउट जो है वो मैंने ओपन किया है ड्रुपल का, ठीक है। अब आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं कि हर एक रीजन जो है वो येलो कलर से यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है, ठीक है। अभी ये जो येलो कलर से जो रीजन हाईलाइट हो रहा है, जैसे ये हेडर है मान लीजिए, ठीक है, तो ये क्या होगा, हेडर है। यहाँ हेडर रीजन पे जो भी ब्लॉक रेंडर होगा, जो भी कंटेंट रेंडर होगा, वो यहाँ पे हेडर पे दिखाई देगा। तो ये जो हेडर है ना, इसका एक अलग से टेम्पलेट है, ये जो हेडर है उसका एक अलग से टेम्पलेट है। उसी तरीके से यहाँ पे हेडर राइट करके एक रीजन है, ठीक है। तो ये हेडर राइट जो रीजन है ये भी एक टेम्पलेट के साथ कनेक्टेड है। उसी तरीके से ये जो नेविगेशन है ये भी एक टेम्पलेट से कनेक्टेड है। इसका मतलब ये है कि इन रीजनों में जो भी कंटेंट आ रहा है उसका जो HTML मार्कअप है वो पर्टिकुलर टेम्पलेट फाइल से जनरेट हो रहा है, ठीक है। अभी कंटेंट रीजन है तो आप देखोगे जो भी कंटेंट है, जो भी हम लोग नोड पेज बनाएंगे, जो भी नोड पेज हम बनाएंगे, कंटेंट पेज जो भी बनाएंगे, उसका जो कंटेंट एरिया होगा वो कंटेंट वाला जो टेम्पलेट Files होगा वहां से आएगा उसका HTML मार्कअप, है ना। HTML मार्कअप आएगा क्योंकि ड्रुपल क्या करता है, ड्रुपल डायनामिकली कंटेंट को जनरेट करता है, लेकिन उस डायनामिकली कंटेंट जो जनरेट हो रहा है डेटाबेस से, उसका लेआउट सेट करने के लिए हम लोगों को कुछ HTML स्ट्रक्चर की जरूरत होती है जिसको ब्राउजर अंडरस्टैंड करता है। तो उसको जो ब्राउजर अंडरस्टैंड फॉर्मेट में कन्वर्ट करने का काम है वो हमारे टेम्पलेट करता है, ठीक है। जैसे अभी फूटर है, अभी आप देख रहे हैं ये पूरा फूटर है, तो ये पूरा फूटर के लिए एक टेम्पलेट है और उसके अंदर भी फिर तीन फूटर बने हुए हैं। तो इन पूरे फूटर वन, फूटर टू और फूटर थ्री के लिए भी क्या होगा, फूटर वन और फूटर थ्री के लिए भी अलग से क्या होगा, हमारे पास टेम्पलेट फाइल होगी। तो हम लोग जिस रीजन को चाह रहे हैं ना, जिस रीजन को जैसा हमको लेआउट देना है, हम उस टेम्पलेट फाइल की मदद से वैसा लेआउट जो है वो दे सकते हैं। तो ये बात तो हो गई कि टेम्पलेट की, कि टेम्पलेट्स करते क्या है, ठीक है।
अब दूसरी चीज होती है कि टेम्पलेट को हम लोगों को, जो टेम्पलेट हम लोगों ने बनाए ना, जो टेम्पलेट हम लोगों ने बनाए हैं वो टेम्पलेट, मतलब जो ड्रुपल हमको टेम्पलेट दे रहा है उसका पाथ हम लोग कैसे पता करेंगे, ठीक है। तो मैंने एग्जांपल के लिए कुछ टेम्पलेट्स पे ये बॉर्डर दे रखी है, ठीक है। आप यहाँ पे इंस्पेक्ट एलिमेंट करेंगे तो यहाँ पे ये जो रेड कलर का बॉर्डर दिखाई दे रहा है ना, ये रेड कलर का बॉर्डर ये कहाँ से आ रहा है, ये page dot H T M L dot text से आ रहा है। आप थीम सजेशन चालू करेंगे तो इंस्पेक्ट एलिमेंट में आप जाएंगे तो सिस्टम आपको बताएगा कि कौन सा टेम्पलेट फाइल वहां पे यूज हो रहा है उस एच टी एम एल मार्कअप को जनरेट करने के लिए, है ना। फॉर एग्जांपल अगर मैं page dot H T M L dot text की बात करता हूं तो page dot H T M L dot text में ये आप देख रहे हैं रेड कलर से ये बॉर्डर आ रही है, तो ये पूरा जो पेज है वो इस फाइल से आ रहा है। ये जो पूरा पेज है, ये पूरा पेज इस वाली फाइल से आ रहा है जिसका नाम है यहाँ पे page dot H T M L dot text और ये फाइल का जो है वो पाथ है, ठीक है। उसी तरीके से आप लोग देखेंगे यहाँ पे ग्रीन कलर से जो है वो कुछ हाईलाइट हो रहा है, तो ये ग्रीन कलर से जो हाईलाइट हो रहा है ये कहाँ से आ रहा है, ये node dot node dot H T M L file से आ रहा है, क्योंकि ये क्या है, ये एक एच टी एम एल नोड है, ठीक है। तो जो ग्रीन बैकग्राउंड आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है, ये वाला जो ग्रीन बैकग्राउंड है हमारा, ये ग्रीन बैकग्राउंड हमारा आ रहा है node dot H T M L dot text file से आ रहा है, क्योंकि ये नोड का कंटेंट एरिया है। उसी तरीके से जो हेडर आएगा, जो जो ब्लॉक आ रहा है, ये जो ब्लॉक आ रहा है ना, ये इस ब्लॉक का डिजाइन अगर आपको चेंज करना है तो आप इस टेम्पलेट फाइल का जाके डिजाइन चेंज कर देंगे तो ये पूरा चेंज हो जाएगा, ठीक है। ये रोल होता है टेम्पलेट्स का। अब कुछ टेम्पलेट्स, अब इस टेम्पलेट्स को लेके कैसे आना है, है ना। हम लोगों ने क्या है कि ये पाथ देखा यहाँ पे, हम लोगों ने इस इस फाइल का जो है वो पाथ देखा यहाँ पे कि ये जो फाइल है वो page dot H T M L यहाँ से आ रही है, ठीक है। अब आप क्या चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी थीम में इस फाइल में आपको कुछ चेंज करना है। मान लीजिए लेआउट कंटेनर है, इसकी जगह आपको कुछ और एक क्लास ऐड करनी है यहाँ पे, है ना, या कॉलम टू ऐड करना है, कुछ और ऐड करना है। तो आप क्या करेंगे, आप इस पाथ पे जाएंगे और page dot H T M L file को कॉपी करेंगे और आपकी जो थीम होगी उसके अंदर एक टेम्पलेट्स फोल्डर होगा, वहां पे जाके आप पेस्ट कर देंगे। बेसिकली हम लोग जो बेस थीम बनाते हैं उसका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि जो हमारी चाइल्ड थीम होती है वो बेस थीम से पूरा का पूरा टेम्पलेट को इनहेरिट कर लेती है, ठीक है। इस एग्जाम्पल को समझने के लिए हम लोग चलते हैं इस वाली थीम के अंदर जो टेम्पलेट्स बने उसके अंदर। तो मैं जाता हूं यहाँ पे टेम्पलेट्स फोल्डर के अंदर ठीक है, कंट्रीब्यूट थीम के अंदर जाता हूं, मैं थीम्स फोल्डर के अंदर कंट्रीब्यूट थीम के अंदर जाता हूं, तो ये दो थीम यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। ठीक है, इस थीम की मैं यहाँ पे इन्फो फाइल ओपन करूंगा तो इस इन्फो फाइल में आप देख रहे हैं बेस, जो बेस थीम है वो हम लोगों ने रखी है बूटस्ट्रैप थीम। ठीक है, अभी बूटस्ट्रैप थीम में मैं जाता हूं तो ये बूटस्ट्रैप थीम है, इसके अंदर टेम्पलेट्स में जाता हूं तो ये सारे टेम्पलेट्स बने हुए हैं। ब्लॉग का टेम्पलेट है कि ब्लॉग किस तरीके से दिखाई देगा, है ना। सर्च फॉर्म का टेम्पलेट है कि सर्च फॉर्म पे किस तरीके से दिखाई देगा। तो ये सारे टेम्पलेट हमारे पास ऑटोमेटिकली इनहेरिटेंस के कंसेप्ट के कारण हम लोगों को इस थीम में एक्सेस हो जाएंगे। परंतु हम लोग चाहते हैं कि हमारे थीम ये जो टेम्पलेट एक्सेस हो रहे हैं इन टेम्पलेट में हम लोग कुछ चेंज करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर ब्लॉग में मैं जाता हूं और यहाँ पर ब्लॉग डॉट एच टी एम एल है, इसमें मेरे को कुछ चेंज करना है, इस इस कोड में मुझे सेक्शन की जगह डिव रखना है, यहाँ पे यहाँ पे मुझे सेक्शन की जगह डिव रखना है, तो मैं कैसे कर पाऊंगा? मुझे इस फाइल को कॉपी करनी पड़ेगी। मैं यहाँ से इस फाइल को कॉपी करूंगा और मेरी थीम में जाऊंगा। मेरी थीम मतलब यहाँ पे कंट्रीब्यूटेड थीम में, इस थीम के अंदर जाऊंगा, टेम्पलेट्स के अंदर जाऊंगा और यहाँ पर मैं कर दूंगा उसको पेस्ट। तो मैं यहाँ पे जाके इस फाइल को पेस्ट कर दूंगा। तो क्या होगा, इस फाइल को पेस्ट करने से क्या होगा कि वो फाइल, इस फाइल में मैं कुछ चेंज करूंगा तो ड्रुपल के सिस्टम के अकॉर्डिंग अब जो टेम्पलेट लेगा वो लोकल थीम से लेगा, वेस्ट थीम से नहीं लेगा। तो इस तरीके से टेम्पलेट सिस्टम जो है वो काम करता है। ड्रुपल के अंदर हम लोग एक पर्टिकुलर रीजन का टेम्पलेट बना सकते हैं। यहाँ पे आपको जितने रीजन दिखाई दे रहे हैं येलो कलर से जितने रीजन हाईलाइट हो रहे हैं ना, सबका हम लोग टेम्पलेट बना सकते हैं। हम लोग व्यू पेजेस का टेम्पलेट बना सकते हैं, हम लोग नोड पेजेस का टेम्पलेट भी बना सकते हैं। ठीक है, अभी आप देख रहे हो कि ये जो पेज है यहाँ पे आपको ड्रुपल कुछ सजेशन दे रहा है। यहाँ पे आ रहा है कि page dash dash node thirty six dot H T M L dot text. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यहाँ पे ये है कि अगर आपको 36 वाले पेज के लिए जो पेज आईडी जिसका आईडी 36 है उस वाले पेज के लिए आप लोगों को कुछ स्पेसिफिक लेआउट चाहिए तो आप इस तरीके से अपना टेम्पलेट जनरेट कीजिए। तो क्या होगा कि 36 वाले पेज पे जब भी कोई रिक्वेस्टर विजिट करेगा तो 36 वाले पेज का लेआउट आपका इस टेम्पलेट फाइल के अकॉर्डिंग जनरेट होगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग अलग अलग टेम्पलेट बना सकते हैं। अगर आप बूट स्टेप बेसिक थीम में जाएंगे और अगर आप देखेंगे तो इस थीम के अंदर आप टेम्पलेट्स फोल्डर में जाएंगे तो हर चीज के लिए इन लोगों ने टेम्पलेट बना रखा है। नोट पेज, नोट पेज से तात्पर्य क्या होता है? कंटेंट पेज। तो जितने कंटेंट पेज है उसके लिए यहाँ पे टेम्पलेट बना रखा है नोट डॉट एच टी एम एल। तो जितने भी कंटेंट पेज पे यूजर विजिट करेगा वो इस फाइल से वहाँ H T M L markup generate होगा। उसके बाद में आपको व्यूज पेज है, जो व्यू बने हुए हैं तो व्यू के लिए टेम्पलेट बना रखा है, तो जो भी व्यू पे यूजर विजिट करेगा वो इस पेज से, इस टेम्पलेट से आएगा सारा व्यू। उसके बाद में ब्लॉक है, तो जो ब्लॉक का एच टी एम एल मार्कअप आएगा वो यहाँ से आएगा। ब्लॉक के अंदर भी इन्होंने ब्लॉक स्पेसिफिक टेम्पलेट बना रखे हैं, जैसे कि ब्लॉक सर्च, तो जो सर्च, सर्च वाला जो ब्लॉक है उसका जो लेआउट है वो यहाँ से आएगा। उसके बाद में जो जितने जैसे कि टाइटल है, पेज का टाइटल एक ब्लॉक है, तो पेज का टाइटल एक ब्लॉक है तो उसका एच टी एम एल का मार्कअप जो है वो इस फाइल से आएगा। तो इस तरीके से टेम्पलेट सिस्टम काम करता है, जो कि ड्रुपल द्वारा डायनामिकली जनरेट किए गए पेज को एच टी एम एल मार्कअप देने का काम Template Files करती है।